हेलो नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks. Bigg Boss 16 के आज के एपिसोड में अर्चना गौतम और शिव ठाकरे ने मिल करके कांग्रेस पार्टी का और प्रियंका गांधी का इतना ज़्यादा प्रचार प्रसार प्रमोशन कर दिया है कि उन्हें एक साल तक कांग्रेस पार्टी को किसी भी कैंपेन या फिर प्रमोशन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जैसे हम शादियों में देखते हैं ना, विदाई समारोह होता है, शादी होती है, दुल्हन की सहेलियाँ उसे दरवाजे तक लेकर के आती है, ऐसे ही यहाँ पर अर्चना गौतम का विदाई समारोह हुआ। अच्छा, अर्चना गौतम का जो पीआर है वो कल से बहुत ज़्यादा एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे थे कि शिव को मार मार के मोर बना दिया, मोर बना दिया। भाई यहाँ पर मोर तो अर्चना गौतम बन गई ना। जिस शिव का वो टेंटुआ मसक रही थी, गला दबा रही थी, उसी शिव के आगे वो गिड़गिड़ा रही थी, भीख मांग रही थी कि शिव एक मौका दे दे, एक मौका दे दे। तो मोर किसका बना ये तो आप अच्छे से देख चुके हैं। मैं कई बार काफ़ी दिनों से आगाह कर रहा हूं अर्चना गौतम के फैंस को कि भाई वो अर्चना गौतम बहुत ज़्यादा नेगेटिव जा रही है, बहुत ज़्यादा ओवर द टॉप जा रही है, बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसी हरकतें कर रही है जो लिमिट के बाहर चली जाती हैं। लेकिन Archana fans, typical Archana fans है ना, जग्गा मग्गा जैसे फैंस जिन्हें उनकी गलतियां कभी नहीं दिखाई देती हैं, उल्टा वो मुझे ही आकर के ज्ञान देते हैं डीएस के भाई तुम तो लूजर हो, ये हो वो हो। भाई तुम्हारी अर्चना गौतम तो बड़ी तीस मार का है, तीन तीन पिक्चरें साइन करके बिग बॉस में क्या कर रही हैं। बड़ी तीस मार का होती तो भाई कांग्रेस पार्टी के जिस प्रियंका गांधी को अपने माँ बाप से बड़ा भगवान मान रही हैं तो जीती क्यों नहीं, अगर वो इतनी महान है तो। तो यहाँ पर जिस तरीके से अर्चना गौतम ने खुद का, न सिर्फ खुद का बल्कि कांग्रेस पार्टी का भी मजाक बना करके रख दिया है और अपने पेरेंट्स का कहिए या फिर अपने क्षेत्र के लोग सबका मजाक बना करके रख दिया है। कैसे एक छोटी सी बात के ऊपर ये इतना ज़्यादा बिलखती हैं, रोती हैं, गला मसकती हैं और फिर बाद में विक्टिम कार्ड खेलने लगती हैं कि उसको मौका दिया था, उसको मौका दिया था। अब ये जो बिग बॉस ने यहाँ पर हिंसा के आधार पर अर्चना गौतम को निकाला है, ये तो आप भी जानते हैं कि वो एक दो दिनों में वापस आ जाएगी। और जो प्रोमो दिखाया गया है जहां पर salman khan ने आज शूट नहीं किया है, salman khan आज आए भी नहीं, लेकिन कई बुद्धिजीवी लोगों ने प्रोमो डाल दिए हैं, एडिट करके वीडियो डाल दी कि सलमान ने लगा दी इसकी शिव ठाकरे की क्लास और उन्हें पाँच साढ़े पाँच हज़ार व्यूज़ भी मिल गए। जबकि हकीकत में salman khan आएंगे कल और वहां पर शिव ठाकरे और अर्चना दोनों को वहां पर आई थिंक वो समझाएंगे या फिर बैश करेंगे। जिस तरीके से ये जो शिव ठाकरे का क्लिप दिखाया गया ना कि अपन दीदी बोलेंगे, ऐसे करके इंस्टिगेट करेंगे, तो ये क्लिप यहाँ पर पर्पसली दिखाई गई है। एक इंडिकेशन मिल रहा है कि अर्चना की बैशिंग तो होगी, साथ ही साथ शिव की भी बैशिंग होगी कि तुमने हद से ज़्यादा पोक कर दिया। अब यहाँ पर शिव ठाकरे के सपोर्ट में कुछ चीज़ें जा सकती हैं क्योंकि उसने हाथ नहीं लगाया। जैसे बाद में वो प्रियंका कह रही थी ना कि साजिद सर ने बोला कि उसने पलटवार क्यों नहीं करा, पलटवार करता तो ये अर्चना वुमन कार्ड खेल जाती। तो यहाँ पर शिव ने कोई ऐसी अभद्र हरकत नहीं करी, साथ ही साथ उसने दीदी शब्द बोला था, कोई बिलो द बेल्ट वाले शब्द नहीं बोले थे जैसे कि अर्चना अक्सर लोगों के बारे में बोल देती है। और अर्चना जैसे रो रही थी उसने कभी किसी को कुछ नहीं बोला, किस मुंह से अर्चना बात कर रही है ऐसी।
इस अर्चना ने गौरी के बारे में क्या बोला था, सड़क किनारे धंधे वाली ऐसी बातें बोली थी। और ये गौरी जिसने उस एपिसोड में तो डंबल उठा लिए थे, आज यहाँ पर ब्लाइंडली वो अर्चना को जस्टिफाई कर रही थी। और गौरी संगत में देख रहे हैं, ये सौंदर्या और गौतम की संगत में गौरी भी मतलब उसी तरह के रंग में ढल गई है। इनफैक्ट ये सौंदर्या जो कि खोपड़ी के ऊपर एलियन एंटीना लगा के रखती है, अब तो गौरी ने भी बाहर से अपना छोटा सा एलियन एंटीना मंगा लिया है। तो गौरी किस तरह गलत लोगों को जस्टिफाई कर रही है, यही गौरी है जिसको अर्चना ने कितनी मतलब ऐसी बिलो द बेल्ट वाली बातें करी थी, आज वही गौरी मुंह में दही जमा करके बैठी हुई थी। इसके बारे में सवाल जवाब होने चाहिए कि जब आपके ऊपर बोला गया था तब तो आपने बहुत ज़्यादा बवाल काटा था, लेकिन किसी और के ऊपर अर्चना ने बोल दिया तो आपके लब सिल गए। अब आपका फेयर अप्रोच या फिर अब आपका एक स्टैंड लेना कहाँ गया? अच्छा, फेयर होने से या फिर फेयर चीज़ का स्टैंड लेने से मुझे याद आई जग्गा। भाई साहब जग्गा के फैंस उसे राइटियस बोलते हैं। मुझे कमेंट आए थे एक मोहतरमा के कि डी एस के आपको क्या पता वो बहुत ज़्यादा राइटियस है, वो बहुत ज़्यादा फेयर है। आज के एपिसोड में हमें दिख गया कि आपकी जग्गा कितनी फेयर है। जो टास्क चल रही थी जहां पर बिग बॉस ने कहा था कि पाँच पाँच जो बोरियां हैं या फिर जो थैलियां हैं वो गिनती के आधार पर वहां पर फैसला होगा, लेकिन नहीं, बिग बॉस वहां पर पाँच पाँच हैं, लेकिन मैंने वजन के आधार पर फॉर अब्दू, मतलब इतना ज़्यादा फंबल हो रही थी ये प्रियंका जग्गा। उसे पता था कि वो भी झूठ बोल रही है और इतने सारे लोगों के सामने, खुद बिग बॉस के सामने, और खुद बिग बॉस ने कितना जलील कर दिया, घनघोर बेइज्जती कर दी है इस जग्गा की। जब बिग बॉस कहते हैं कि प्रियंका बहुत शातिर दिमाग है ना आपका, आपको तो पता ही नहीं था ना कि टास्क किस डायरेक्शन में जाने वाली है। बिग बॉस ने इस प्रियंका जग्गा को संचालक ऐसे ही नहीं बनाया था, ये प्रियंका जग्गा खुद अपने मुंह से सच्चाई की मूर्त, फेयर, महान, सही चीज का स्टैंड लेने वाली, इसने अपने मुंह से ये सारी बातें कही। तो बिग बॉस ने जानबूझ करके इस जग्गा को यहां पर संचालक बनाया सो दैट बिग बॉस अच्छे से इज्जत की धज्जियां उड़ा दे सो कॉल्ड सच्चाई की मूर्त और महानता की मूर्त की। आपने सबने देखा कि कितनी बेशर्मी के साथ इस जग्गा ने अपने ही रूल बना लिए और बिग बॉस ने यहां पर कोई परिवर्तन नहीं करा। लेकिन बिग बॉस जो एक पर्सनैलिटी रिवील करवाना चाहते थे ना प्रियंका जग्गा की, कि दुनिया के सामने वो दिखावा करती कि वो फेयर है, मिस राइटियस है, लेकिन वो कितनी अनफेयर जाती है, इसका आपको एक और एग्जाम्पल देखने को मिल गया। और हमने बीते काफ़ी दिनों में इसके प्रियंका जग्गा के दोहरे मापदंड देखे हैं। गौतम और वो इसका सौंदर्य का राशन वाला वो चलता है, लेकिन शिव और निमरत वही करे तो फिर बवाल करती थी। और कन्फेशन रूम में तो आपने देखा ही था नॉमिनेशन के टाइम पर दोस्तियां निभाओ दोस्तियां निभाओ, लेकिन जब खुद की बारी आई तो उसने भी दोस्तियां निभाई। वो 25 लाख के टाइम पर बजर इसने भी दबाया, लेकिन दूसरों पर उंगली उठाती थी। इसके बावजूद, इतने सारे एग्जाम्पल देखने के बावजूद अब भी, भी कई फीमेल्स आएंगी मुझे ज्ञान देने के लिए, मुझे मिसोजिनिस्ट बोलने के लिए, लेकिन वो खुद मिसएंड्रिस्ट हैं या नहीं वो भी वो साबित करके चली जाती हैं। तो इतने सारे एग्जाम्पल्स आपको दिख चुके हैं इस प्रियंका जग्गा के दोगलेपन के। इसके बावजूद अगर ब्लाइंड फैंस को नहीं दिख रहा है तो या तो उनको इसके जग्गा के पीआर ने भाड़े पर हायर कर लिया है, या फिर उन लोगों के दिमाग में भूसा भरा हुआ है, या फिर वो खुद जग्गा जैसे हैं और खुद का एक फेक फेमिनिज्म जो होता है ना, वो दुनिया में कैंसर की तरफ फैलाना चाहते हैं। कौन लोग? जग्गा मग्गा और हग्गा के फैंस। तो इस एपिसोड की शुरुआत में तो जग्गा जलील हो जाती है और उसके बाद जब शिव ठाकरे आर्ग्यूमेंट वगैरह करने आता है तो आपने देखा कि कैसे मग्गा भी बीच में कूद पड़ता है, जबकि उसको कूदने की जरूरत नहीं थी। लेकिन हाँ, जग्गा ने ऑर्डर दिया था ना कि भाई जब मैं लड़ूं तो आ जाया कर, तो स्टेपनी बन के पीछे पीछे आ जाता है। तो पहले तो जग्गा जलील हो गई और उसके बाद ये जग्गा मग्गा का जो हग्गा तीसरा पार्टनर था कौन, ये अर्चना द गौतम। ये अर्चना गौतम जो बिग बॉस के सामने कन्फेशन रूम में कह रही थी कि उसने कभी किसी के बारे में कुछ नहीं बोला, कितनी दोगली है ना ये। कई दिनों से अब्दू को फॉरेनर फॉरेनर या फिर सी एच यू बोल रही है, गौरी के कैरेक्टर के ऊपर पता नहीं क्या क्या बोला। नहीं नहीं, शिव ठाकरे का कैरेक्टर असासिनेट करने के लिए उसने कैसे कैसे नैरेटिव बिल्ड करे, कभी गौतम के कान में बातें डाली, कभी सौंदर्य को कह रही थी तू उसे क्यों टच होती है। तो खुद अर्चना कितनी दूध की धुली है ये अर्चना फैंस पहले देखें। तो ये अर्चना गौतम कितनी दूध की धुली है ये बात आप सब देख रहे हैं, लेकिन अर्चना के और प्रियंका के ब्लाइंड फैंस को ये चीज़ें नहीं दिखाई देंगी। हालांकि कुछ दिन पहले तक इसी प्रियंका के फैंस अर्चना के बारे में कह रहे थे अर्चना की बातें इज इक्वल टू गधे की लाते हैं। अब जस्ट बिकॉज की जग्गा मग्गा हग्गा एक पार्टी में है तो सारे पाप जो हैं इन लोगों के धुल चुके हैं। अब यहाँ पर अर्चना गौतम और शिव का ये जो मुद्दा बने, इसकी शुरुआत भी एक तरह से अर्चना गौतम ही करती है। उसको क्या जरूरत थी टिश्यू पेपर कोने कोने में छुपाने की? ये जो घर है बिग बॉस का, ये अर्चना के मम्मी पापा का घर तो है नहीं ना। उसके बाद ये जो टीना दत्ता आई थी, ये फिर टिश्यू पेपर चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, और अंदर शिव ठाकरे ऑलरेडी बोलता है ना Mc Stan वगैरह से कि अपने को कुछ नहीं बोलना है, बस दीदी बोलना है। अब ये दीदी शब्द कहिए या हारी हुई नेता या फिर उस पॉलिटिकल पार्टी का नाम, ये ना कोई गाली गलोच है, ये ना ही कोई कैरेक्टरलेस बात है और ना ही ये बिलो द बेल्ट वाले डायलॉग है, क्योंकि ये तो कॉमन सी बात है। हाँ, ये है कि बिग बॉस के घर के अंदर ये चीज़ें इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, लेकिन जब सामने वाला खुद अभद्र भाषा का प्रयोग करता हो, लोगों की फैमिली पर जाता हो, लोगों के कैरेक्टर पर जाता हो, तो थोड़ा सा टिट फॉर टेट तो बनता है। तो यहाँ पर मैं शिव को गलत तो बिल्कुल नहीं बोलूंगा, बिकॉज उसने जो भी शब्द प्रयोग करे वो मर्यादा के दायरे में थे। कांग्रेस पार्टी का नाम कहिए या फिर दीदी, ये कोई गाली तो है नहीं।
और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये किस क्षेत्र से चुनाव लड़ी, कहाँ से चुनाव लड़ना चाहती हैं, क्या बनना चाहती हैं, विधायक, एमपी, एमएलए, मतलब ये सारी बातें ये खुद लेकर के आई है ना शो के अंदर। ऐसा तो है नहीं कि कोई और बाहर से लेकर के आए हो। और सबसे बड़ी बात कि एक लड़की हो करके और एक नेता हो करके जब ये टिश्यू पेपर के बारे में टीना से बोल रही थी कि अपने स्थान विशेष में घुसेड़ ले, कई सारे शब्द तो ऐसे थे अर्चना के जो कि बहुत ज़्यादा बीप कर दिए गए। तो ये इनकी क्लास है, ये इनके संस्कार है, ये दूसरों पर कुछ भी बोल सकती है, लेकिन सामने वाला एक शब्द बोलते दीदी तो इनके गुर्दे छिल जाते हैं। भाई साहब गजब दोगली है यार, डबल ढोलकी, मतलब नेक्स्ट लेवल डबल ढोलकी है, जग्गा मग्गा हग्गा।
लेकिन जिस तरह से इसने अर्चना गौतम ने गला पकड़ा, शिव ठाकरे चाहता तो एक मुक्के में उसको बाहर उठाकर फेंक सकता था, लेकिन उसने अपनी शालीनता बरकरार रखी। अब ये शालीनता उसने जानबूझ करके बरकरार रखी या फिर मेकर्स ने ऐसा एक ताना बाना बुना, क्योंकि इधर जैसे ये उसका गला पकड़ती है उसके बाद आपने देखा निम्मो मैडम का, अरे बाप रे, ओवर द टॉप ड्रामा, उसके बाद टीना दत्ता, उसके बाद ये सुम्बुल द डुम्बुल, ये भी मतलब अपना खोपड़ा <laughs> उससे टकरा रही थी, और ये अर्चना ऐसे मतलब खली की तरह चल रही थी, आ बाप का घर है मेरा, आ भाई मेरे को कोई कुछ नहीं कर सकता। ये अर्चना गौतम जो कि बड़ी चौड़ी छाती करके चल रही थी, किसी का बाप मारा कुछ ना बिगाड़ सकता, यहीं गाड़ दूंगी।
यहीं गाड़ दूंगी, यहीं गाड़ दूंगी, मोर बना दूंगी, मोर बना दूंगी। थोड़ी देर बाद
सर प्लीज मेरे को मत निकालना ना सर, मेरे मम्मी पापा क्या सोचेंगे ना सर, ट्रैक्टर रैली निकाली ना सर, शिव मैं तेरे से भीख मांगती हूँ शिव प्लीज प्लीज।
थोड़ी देर पहले शिव को यहीं गाड़ दूंगी, थोड़ी देर बाद
प्लीज मेरे लिए प्लीज प्लीज मेरे छोटे छोटे बच्चे प्लीज
यहीं गाड़ के रख दूंगी, मोर बना दूंगी,
प्लीज ना प्लीज प्लीज।
तो कितनी जल्दी ना अर्चना के जज्बात बदल गए, उसके हालात बदल गए। और ये अर्चना जो कि बिग बॉस के घर को अपना बाप का घर समझ रही थी, दो मिनट नहीं लगे घर से रफू चक्कर कर दिया बिग बॉस ने पिछवाड़े पर लात मार के। अब बिग बॉस ने यहाँ पर अर्चना को बाहर निकाल दिया हिंसा के रूल का हवाला दे करके कि बिग बॉस के घर के अंदर हिंसा अलाउड नहीं है। अब अर्चना ने गलत किया तो उस हिंसा वाली कृत्य को हम जस्टिफाई तो नहीं कर सकते, लेकिन अर्चना ने गला पकड़ा था, कोई बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं था जो कि हमने पीछे के सीजन्स में देखा है। बिग बॉस तेरह वहां पर तो भाई साहब इतने ज़्यादा पुश दिए जा रहे थे, या बिग बॉस पंद्रह में करण कुंद्रा ने प्रतीक को उठा उठा करके फेंक दिया था, लेकिन तब बिग बॉस को ये हिंसा या फिर बिग बॉस के घर का सबसे बड़ा रूल, तो बिग बॉस के डबल स्टैंडर्ड हमें यहाँ पर फिर से दिखाई दिए। अर्चना हालांकि इतना ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन मैं जानता हूँ बिग बॉस ने यहाँ पर अर्चना को सिर्फ सबक सिखाने के लिए ये सब किया है। कल या फिर परसों के एपिसोड में वो वापस आ जाएगी, उसे शायद बाहर एपिसोड दिखाए जाएंगे। salman khan थोड़ा सा उसको रियलिटी चेक देंगे कि अर्चना तुम बहुत अच्छा करती हो, लेकिन लेकिन कई बार क्या होता है ना कि तुम्हारा एंटरटेनमेंट, तुम्हारा कॉमेडी जो रहता है ना, वो तुम्हारे आसपास के लोग इस कदर तुमको हवा दे देते हैं कि तुम लिमिट के बाहर चली जाती हो। तो अगर अर्चना बाहर गई है तो इसमें भी कुछ अच्छा ही छुपी होगी। तो इसमें अर्चना फैंस को इतना ज़्यादा दिल पर लेने की या फिर बुरा मानने की कोई बात नहीं, क्योंकि बाहर अगर वो गई है तो कुछ देख करके आएगी, शायद वो अपना गेम बदल ले या फिर वो लोग बदल ले जिनके साथ वो उठती बैठती है। क्योंकि इसमें कहीं कोई शक की बात है नहीं कि अर्चना को क्या है, एक फ्री हैंड मिल चुका था। उसके आसपास जो जग्गा मग्गा, गौतम सौंदर्या और ये गौरी हैं, ये मतलब हर चीज़ में सपोर्ट करते हैं। अर्चना को एक चीज़ समझ लेनी चाहिए, अगर वो पॉलिटिशियन बनना चाहती है तो पॉलिटिशियंस के आसपास चमचों की एक फौज खड़ी रहती है और वो चमचे यही चाहते हैं कि कहाँ ये बंदा ब्लेंडर करे और हम जो है इसका फेम खा जाएं। एक बड़ा महिला बिग बॉस ग्यारह वाली, उसका यही हशर हुआ है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर ना उस बड़ा महिला की ट्रोल आर्मी मेरे पीछे पड़ चुकी थी, मुझे बहुत ज़्यादा उन लोगों ने लताड़ा था, गाली गलौज वगैरह करी थी। लेकिन जो मेरा ऑब्जर्वेशन था ना, जो मेरा प्रिडिक्शन था कि ये चमचे उस बड़ा महिला का फेम खा जाएंगे, वही हुआ। तो अगर अर्चना के आसपास ये गौतम, सौंदर्या, और मैं कई बार ये एग्जाम्पल दे चुका हूँ महाभारत के शकुनी का, जैसे दुर्योधन के पास शकुनी था और शकुनी जो रहता ना वो दुर्योधन के हर ब्लंडर को जस्टिफाई करता था। भांजे तुमने गलत नहीं किया, भांजे मेरे प्यारे भांजे दुर्योधन, तुम पांडवों को अज्ञातवास भेज दो, वनवास भेज दो, ये जो जुआ वगैरह खेलेंगे फिर युद्ध वगैरह करो। तो कैसे शकुनी ने ना पूरे कौरव वंश का नाश कर दिया था। तो आपके आसपास अगर कुछ लोग हैं ना जो सिर्फ आपकी तारीफें करे जा रहे हैं, तारीफें करे जा रहे हैं और आपको लगता है हाँ हाँ ये तो मेरा अच्छा चाहते हैं, अच्छा चाहते हैं, तो एक्चुअली में ये जो तारीफ करने वाले लोग होते हैं ना आसपास, ये आपके सबसे बड़े शत्रु होते हैं। और मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मेरा अंदाज लोगों को बहुत ज़्यादा चुभता है, मेरा अंदाज कई सारे फैंस को भी चुभता है क्योंकि मैं उनके फेवरेट के अगेंस्ट बोलता हूँ, लेकिन मेरी बातें कहीं ना कहीं आपके फेवरेट के हित में ही होती हैं, लेकिन आपको वो चीज़ें अभी समझ में नहीं आएंगी क्योंकि मंदबुद्धि लोग या फिर निम्बा निब्बी लोगों को चीज़ें क्या ठोकर लगने के बाद समझ में आती हैं। जैसे कि अर्चना के फैंस को आज रियलाइज होगा जो बातें मैंने काफ़ी दिन पहले कही थी कि अकल बड़ी है भैंस, जब मैंने कहा था कि अर्चना बहुत ज़्यादा you know over the top चली जाती है, तब तो लोग आए थे मुझे ज्ञान देने के लिए। आज वही लोग बोलेंगे अरे यार गलत हो गया अर्चना के साथ, काश थोड़ा रुक जाती। उस दिन जब मैंने ये बातें करी तब तो मेरे को बड़ा ज्ञान दिया था। तो जब ठोकर लगती ना आदमी को तब उसको रियलाइज होता है। और हमारी ज़िंदगी में तो वही हम इतनी ठोकरें खा चुके हैं कि ठोकर खा खा कर कर हम ठाकुर बन गए। हालांकि वैसे भी मैं <laughs> ठाकुर ही हूँ, लेकिन ठोकरों ने मुझे कुछ ज़्यादा मजबूत ठाकुर बना दिया। तो अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस, प्रैक्टिकल लाइफ के या रियलिस्टिक लाइफ के जो एक्सपीरियंस है ना, मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। स्कूल कॉलेज में आपको ये एक्सपीरियंस नहीं सिखा पाएगा कोई, जो मैंने अपनी ज़िंदगी में सीखे हैं ठोकर खा के, धक्के खा के। और ये जो एक्सपीरियंस मैं शेयर करता हूँ ना, ये बहुत सारे लोगों के हित में ही रहते हैं। अब सामने वाला अपना हित इसमें ना ढूंढे, उल्टा मेरे को ही गाली गलौज दे तो भाई उसका नुकसान है, मेरा क्या जाता है। जैसे कि आज के एपिसोड में अर्चना ने अपना आपा खो दिया, अपना कंट्रोल खो दिया और चली गई घर से बाहर जलील होकर के। जिस इंसान को गाड़ने की बातें कर रही थी उसी इंसान से फिर भीख भी मांग रही थी, तो कैसे उसका पोपट हुआ आप सबने देखा। और ये मिस राइटियस, मिस फेयर, जो कि <laughs> अंकित कौन है, इसका बॉयफ्रेंड है, आ, कल के एपिसोड में तो ब्रो ब्रो कर रही थी, कभी बेटा कर रही थी। ये रिश्ता क्या कहलाता भाई अंकित और प्रियंका का, कभी ब्रो, कभी बेटा, कभी जान, कभी कंबल, मत आ, नहीं ये नहीं बोलना चाहिए, संस्कारी हैं भाई वो। उल्लू वेब सीरीज की थ्री जी गर्ल्स गाली गलौच बोल्ड सीन वाली वेब सीरीज करने वाली संस्कारी कन्या है वो। हम्म, और रात में ये गई थी, क्या नाम इसका, अर्चना, सवेरे उठ करके उटारिया मोड में आती है, रोती हैं धोती हैं, साजिद खान कुछ आकर बोल जाता है तो सडनली देखा शिव ने गेम खेला, शिव ने गेम खेला। इसमें तो कहीं कोई शक की बात नहीं कि शिव ने गेम ही खेला है और इस गेम की वजह से उसको कल हो सकता है बैशिंग भी सुनने को मिले, लेकिन एटलीस्ट वो आपकी तरह दिखावा नहीं करता है कि मैं सच्चाई की मूर्त हूँ, मैं महान हूँ और फिर अनफेयर डिसीजन लेने लग जाऊँ। तो इस प्रियंका जग्गा के बारे में मैंने एक नहीं कई दफ़े आपके सामने बातें रखी हैं कि प्रियंका जग्गा जो ज्ञान दूसरों को देती है ना, वो खुद अपने गेम में या फिर अपनी लाइफ में वो चीज़ें इंप्लीमेंट ही नहीं करती है। ये प्रियंका जग्गा कितनी राइटियस है, कितनी ज़्यादा फेयर है, ये तो आज के एपिसोड में दिख ही गया ना। वो जो गोल्ड माइन वाली टास्क में एक तरफा उसने डिसीजन दे दिया, कितनी ज़्यादा फंबल हो रही थी। अब आप खुद ही समझ जाइए ना, ये सो कॉल्ड महानता की मूर्त, सच्चाई की देवी कितनी ज़्यादा कनिंग हो रखी थी कि उसे कुछ भी करके वो टास्क जीतना ही था। जबकि कई बार क्या होता है कि कुछ बहुत बड़ा जीतने के लिए ना छोटी छोटी चीज़ें हार जानी चाहिए, इसी को बाजीगर कहा जाता है। लेकिन नहीं, प्रियंका जग्गा को तो उसके पीआर ने यही सब कुछ घटियापंथी सिखा करके भेजी होंगी। अब यहाँ पर ये अंकित भी बात करता ना इससे, गौतम से, कि वो जब शिव और ये प्रियंका की कैप्टनसी वाली टास्क में तूने एक अनफेयर डिसीजन लिया था। आप एक बात देखिए, ये बात अंकित कर रहा था गौतम से। अब जस्ट बिकॉज कि ये क्या है कि एक ग्रुप में हो चुके, लेकिन ये इंडिविजुअल है, तो अभी क्या है कि you scratch my back and I scratch your back. तो अभी क्या कि गौतम जिसने खुद अनफेयर डिसीजन लिया था, अब ये लोग सब सही हो चुके हैं। वो गौरी नगौरी जिसको अर्चना ने कितनी भद्दी भद्दी गालियाँ दी थी, कैरेक्टरलेस या फिर प्रोस्टिट्यूट ऐसा कुछ बोल दिया था सड़क पर बैठने वाली, अब उस गौरी के लिए भी अर्चना सही हो गई थी, आप देख लीजिए। और ये शालीन, टीना, निम्मो, अरे निम्मो तो इतनी भर भर के एक्टिंग का ऑडिशन दे रही थी, और ये सडनली निम्मो को क्या हो गया कि भाई अब्दू जो है वो सीरियस हो चुका है, जबकि अब्दू आई डोंट थिंक कि वो सीरियस वगैरह होगा, उसको पहले से पता है कि उसकी हदें क्या हैं, उसकी लिमिट क्या है। तो मुझे लग रहा है कि निम्मो ने यहाँ पर पर्पसली एक खाम खा वाला वही छोटी सरदारनी सीरियल वाला मोड ऑन कर रखा है। वो अपनी आंखों का वो मेकअप वगैरह क्या लगाते हैं यार इनके ऊपर, आंखों के ऊपर क्या काजल वाजल वो कुछ पहुंचते हुए, Abdu you know I want to tell you I am 27 year old, ये क्या बकवास पंक्ति कर रही थी।
पता नहीं क्यों मुझे तो ऐसा लग रहा है कि निम्मो को ना बाहर से इनपुट आया होगा कि भाई अब्दू के साथ इतना ज़्यादा मत रहे, शायद निम्मो का बाहर जो बॉयफ्रेंड वगैरह है वो शायद थोड़ा सा कहीं ना कहीं you know पॉजिटिव हो गए हो, इसलिए कन्फेशन रूम में जब पिज़्ज़ा पार्टी हो सकती है तो बाहर के इनपुट तो आ ही सकते हैं, इसलिए निम्मो को बोल दिया होगा निम्मो अभी बहुत हो गया, अब तुम किसी और एंगल में घुस जाओ जा करके। तो शायद निम्मो ने वहाँ पर ये जो रोना धोना करा था ये उसी स्क्रिप्ट का नया एक पार्ट हो सकता है। और अब्दू जो है वो बहुत ज़्यादा समझदार है, जब ये निम्मो कहती है ना कि मैं बाद में बात करूँगी, इशारे वगैरह कर रही थी, अब्दू समझ गया था भाई वो बड़ा चंट लौंडा है, वो तुरंत समझ गया कि ये इशारे में मेरे बारे में कुछ बात कर रही है। तो क्या बोला, ब्रो अरे मजाक, I am just going outside bro, take it easy. Abdu जो है ना ये दिखने में छोटा है लेकिन भाई बहुत ज़्यादा शाना और तेज दिमाग है इसका, बुद्धि बहुत तेज है बालक की।
तो ये सब चीज़ें रही हैं इस एपिसोड का एक मोटा मोटा सा लब्बो लबाब। इन चीज़ों के अलावा कोई और ज़्यादा हैपनिंग तो हुई नहीं है। ये टीना सौंदर्य इनका वही किचन वाला मुद्दा और कल वीकेंड के बारे में कौन कौन से मुद्दे उठते हैं। एंड साम दाम दंड स्पेशल में salman khan कौन सा ट्विस्ट लेकर के आएंगे। जैसे राहुल वैद्य को बिग बॉस 14 में घर वालों के सामने खड़ा कर दिया था, घर वालों से वोटिंग कराई थी कि कौन कौन चाहता है कि वापस आए। आई थिंक जैसे बिग बॉस 14 की स्टोरी लाइन चल रही है ना, अर्चना को भी उसी तरीके से कटघरे में खड़ा कर देंगे या फिर स्टेज पे खड़ा कर देंगे और फिर घर वालों से बोलेंगे कि भैया आप क्या कुर्बानी देना चाहते हो, कितने लोग चाहते हैं, हाथ उठाओ, ऐसा वैसा ऐसा ही कुछ, या फिर इसी तरह की चीज़ें हमें शायद वीकेंड का वार में शुक्रवार या शनिवार के वार में देखने को मिल जाएं। और इस एपिसोड के एंड में जब ये जग्गा मग्गा सोते रहते हैं तो ये जग्गा बोलती है ना, यार अंकित आज का दिन बहुत ज़्यादा ख़राब था, इसके क्या नाम इसका अर्चना का तो दिन इतना ख़राब था, दोपहर में भी डांट पड़ गई बिग बॉस से, अभी घर से बाहर निकल गई और मेरे से भी टास्क में गलती हो गई। मतलब आप देख सकते हैं मिस राइटियस जो कि कहती हैं कि मैं तो भाई सही का साथ देती हूँ, खोपचे में कोने में जाकर के बोल रही थी सोते सोते अंकित से कि यार टास्क में गलती हो गई। तो जब ये मिस राइटियस है तो फिर ओपनली क्यों नहीं बात करती? ओपनली ये शिव को बदतमीज बोलेंगी, ये बोलेंगी, वो बोलेंगी, लेकिन जहां इनके खुद के ब्लेंडर है ना, खोपचे में जाकर के बोलेगी। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे वो राशन वाली टास्क में इनको पता था कि गौतम एंड सौंदर्य ने ब्लेंडर करा है, ओपनली नहीं बोली, लेकिन यहाँ अंकित यार इसने भी गलती तो की है। और ये है मिस राइटियस जो कि सही का साथ देती हैं। तो ये कितनी राइटियस हैं ये तो आप सबने देख लिया। आप बताइएगा आपके ओपिनियन, जिस तरह से अर्चना जो कि लोगों का मोर बनाना चाहती थी उसका खुद का मोर बन गया है, और जिस तरह से निम्मो ने भर भर के ओवर एक्टिंग करी है, आपको क्या लगता है इस बारे में कमेंट करके अवश्य बताइएगा। शिव के बारे में आपके क्या ओपिनियन है, जिस तरह से उसने पर्पसली ये दीदी शब्द इस्तेमाल करा, लेकिन जैसे कि बिग बॉस के रूल हैं कि आप बोल सकते हो, और जब अर्चना इतनी भद्दी भद्दी बातें बोल सकती है तो फिर दीदी तो बोल ही सकते, लेकिन आप हिंसा नहीं कर सकते। लेकिन हिंसा पर भी बिग बॉस के डबल स्टैंडर्ड किसी सीजन में निकालते हैं, किसी सीजन में नहीं निकालते हैं। तो इन तमाम बातों के बारे में क्या है आपकी प्रतिक्रिया, कमेंट अवश्य कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक अवश्य कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया तो। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.